Hello my dear friends, happy friendship day to all of you. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज आपको बताने वाली हूँ बेडशीट का दिल शेप डिज़ाइन, जो कि बिल्कुल आसानी से आप बना लेंगे, यानी बनाने का तरीका भी बताएंगे। सो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा। इसे बनाने के लिए हमें एक चाहिए कार्डबोर्ड, एक पेंसिल और एक कैंची। यदि आपके पास कार्डबोर्ड ना हो तो कोई पुराना कैलेंडर ले सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक कैलेंडर था मेरे पास पुराना, उसी का यूज कर रहे हैं कार्डबोर्ड की जगह पे। तो सबसे पहले बीच से इस तरीके से फोल्ड कर देंगे कार्डबोर्ड को या फिर कैलेंडर को, और पेंसिल की सहायता से हाफ, अ, हार्ट का शेप ड्रा कर लेंगे। ये डिज़ाइन काफ़ी आसान है और काफ़ी अट्रैक्टिव भी है, काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। सो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इस कार्डबोर्ड की सहायता से ही painting भी करेंगे और, अ, ड्राइंग भी करेंगे। तो बिल्कुल आसान तरीका है, यानी कि आज तक हम जितना भी डिज़ाइन बताए हैं ना, उस सब में ये सबसे आसान है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये पसंद आएगा। ऐसे ड्रा करने के बाद कैंची की सहायता से इसे काट लेंगे। काटते समय थोड़ा ध्यान रखेंगे कि जो हमारा कटिंग है वो पूरा फ्रेश आना चाहिए। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप जो भी डिज़ाइन देखते हैं ना, वो खुद का मेरा डिज़ाइन होता है, यानी मैं खुद से जो डिज़ाइन ड्रा करती हूँ वही मेरे चैनल पे आपको देखने को मिलेगा। मैं ये डिज़ाइन कहीं से कॉपी नहीं करती हूँ और जो भी आइडियाज़ आपको देती हूँ, जैसे कि अभी कार्डबोर्ड को कटिंग करके डिज़ाइन बनाने वाले हैं, तो ये सारा आइडियाज़ मेरा अपना होता है। मैं खुद इमेजिन करती हूँ कि ऐसे हो सकता है और वहीं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और ये आइडियाज़ आप ही लोगों के थ्रू मिलता है। जैसे कि आप लोग कमेंट करते हैं कि कोई ऐसा डिज़ाइन बताइए जो बिल्कुल आसान है, हम लोग आसानी से बना सके, तो फिर मैं सोचती हूँ कि मैं कैसे बनाऊँगी तो आप लोग आसानी से ड्रा कर लेंगे, क्योंकि आप लोग कमेंट करते हैं कि मुझे ड्राइंग आता ही नहीं है। तो फिर मुझे ये सारा आइडियाज़ मिल जाता है आप लोग के कमेंट को पढ़कर, तो मेरा खुद का आइडिया होता है। इस तरीके से, आ, पूरा कट कर लेंगे। और ये जो पार्ट है ना, जहाँ से हम, आ, हार्ट शेप निकाल दिए हैं, वो भी यूज में आएगा और जो निकाले हैं वो भी यूज में आएगा। तो दोनों का यूज करने वाले हैं, एक का यूज painting में करेंगे और एक का स्केचिंग में। तो दोनों को रखेंगे संभाल कर, ये नहीं हो कि एक फेंक देना है, दोनों का यूज करना है। तो चलिए अब इसे हम बेडशीट पे ड्रा कर लेते हैं। किनारे पे आपको कितना स्पेस छोड़ना है आप अपने अनुसार छोड़ सकते हैं। हम यहाँ पे, अ, पंद्रह इंच छोड़े हैं, यानी चारों तरफ से पंद्रह इंच मुझे छोड़ना है, तो हम पंद्रह इंच नाप कर दोनों तरफ से टिक कर लिए हैं। इसी तरीके से बेडशीट के चारों तरफ ऐसे टिक कर लेंगे कॉर्नर पे केवल, और आसानी से हम, अ, हर तरफ बराबर स्पेस छोड़ेंगे, जैसे कि यहाँ पे टिक करने के बाद वहीं से हम फोल्ड कर देंगे और फिर यहाँ पे जो किनारे पे लगाए हैं टिक वहाँ से भी ऐसे फोल्ड कर देंगे और प्रेस कर देंगे हाथ से इस तरीके से। प्रेस करने के बाद वहाँ पे खुद ब खुद निशान बन जाएगा। तो इस तरीके से आप भी इस आइडिया को फॉलो कर सकते हैं। बहुत ही ये काम करता है, यानी कि बिल्कुल आपका जो स्पेस होगा ना वो हर जगह एक बराबर होगा अगर आप इस तरीके से फोल्ड करके निशान लगाएंगे तो। आप जब भी डिज़ाइन बनाते हैं ना बेडशीट पे, बिल्कुल किनारे पे मत बनाइए, वरना वो अगर बेड से लटक जाएगा, नीचे हो जाएगा तो बिल्कुल आपका डिज़ाइन अच्छा नहीं लगेगा बेड पे बिछाने के बाद। सो कोशिश कीजिए कि आपका जो डिज़ाइन है वो पूरा बेड के ऊपर आए तो ही अच्छा लगेगा। तो आप स्पेस थोड़ा ज़्यादा छोड़िए चारों तरफ और फोल्ड करने के बाद आप जब उसे खोलेंगे तो इस तरीके से आपको निशान दिखाई देगा और आपको डिज़ाइन ड्रा करने में काफ़ी आसानी होगा। तो चलिए अब डिज़ाइन ड्रा करते हैं। उसके लिए हम जो, जो दिल शेप काटे हुए थे उसको यहाँ पे रखेंगे और आसानी से पेंसिल की सहायता से ड्रा कर लेंगे। अब बताइए, अब आपको ड्राइंग आता है या फिर नहीं आता है, इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। आप इस डिज़ाइन को आसानी से बना सकते हैं। भले ही आपको ड्राइंग बिल्कुल नहीं आता है, लेकिन आप आसानी से इस डिज़ाइन को और बिल्कुल परफेक्ट बना सकते हैं। यदि आपको सिंगल दिल बनाना है तो फिर ऐसे बना सकते हैं, या डबल बनाना है तो आप इसे हटाइए और फिर उसके बाद आ, ऐसे इसे फिक्स कर लीजिए, मतलब सेट कर लीजिए कि आपको कहाँ पे बनाना है। इस तरीके से रख लीजिए और एक और दिल ड्रा कर दीजिए यहाँ पे। तो हम यहाँ पे डबल दिल बनाएंगे इस डिज़ाइन में, तो आप भी बना सकते हैं इस डिज़ाइन को आसानी से। इसी तरीके से चारों कॉर्नर पे जहाँ फोल्ड किए हैं ना, वहाँ से जो कॉर्नर दिखाई दे रहा है, फोल्ड करने के बाद एक कॉर्नर बन गया होगा, इधर से एक लाइन और इधर से एक लाइन, तो बीच में कॉर्नर होगा और उसी कॉर्नर में चारों तरफ इस डिज़ाइन को ड्रा कर लेना है। फोल्ड करने के बाद जो निशान बना हुआ है उस पर एक सीधा लाइन बना सकते हैं चारों तरफ से, तो और भी खूबसूरत लगेगा। हम यहाँ पे थोड़ा सा इसमें डिज़ाइन बना रहे हैं हल्का सा, ये भी सिंपल डिज़ाइन है ताकि ये जो डिज़ाइन है और खूबसूरत दिखे। तो सिंपल सा एक इस तरीके से डिज़ाइन भी आप बना सकते हैं, या आपको थोड़ा सा कठिन लग रहा है तो आप सीधा लाइन बना लीजिए चारों तरफ से, वो भी खूबसूरत दिखेगा। इस पूरे बेडशीट को जिस तरीके से हम बता रहे हैं ना, उस तरीके से यदि आप बनाएंगे तो एक दिन में बना सकते हैं, यानी बिल्कुल कम समय में बना सकते हैं, क्योंकि ड्राइंग तो बिल्कुल आसान है और इससे भी आसान इसका painting बताने वाले हैं। सो वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत ही आसान तरीका बताने वाले हैं।
हो सकता है कि वीडियो में आपको पेंसिल का निशान साफ ना दिख रहा हो, लेकिन painting जब करेंगे ना तो आपको आ, सब कुछ साफ साफ दिखेगा और काफ़ी खूबसूरत दिखेगा। पूरे डिज़ाइन को आपको दिखाएंगे हम, बहुत ही खूबसूरत दिखेगा। तो चारों कॉर्नर पे उसी तरीके से किनारा भी बना लेंगे। और चलिए अब बीच का डिज़ाइन बनाते हैं। इसके लिए हम एक रोज़ का फ्लावर लिए हैं केवल, तो इसका ड्राइंग मेरे चैनल पे अपलोडेड है, इसलिए हम इसका ड्राइंग नहीं अपलोड किए। और कार्बन की सहायता से बीच में इसे कॉपी कर लेंगे। आपके पास कोई भी डिज़ाइन हो तो आप रोज़ के जगह पे यूज कर सकते हैं, या फिर आप नहीं चाहते हैं कि यहाँ पे हम कोई दूसरा फ्लावर यूज करें तो फिर आप उसी हार्ट शेप को जो कट किए हैं उसको रखिए और चारों तरफ से उसी डिज़ाइन को आ, बना लीजिए, वो भी खूबसूरत दिखेगा। लेकिन और अट्रैक्टिव दिखाने के लिए हम यहाँ पे दो रोज़ फ्लावर बना रहे हैं ताकि और भी खूबसूरत दिखे। तो नीचे की तरफ हम दो रोज़ बनाएंगे, एक यहाँ पे बना दिए और एक रोज़ उसके बगल में इधर ड्रा कर लेंगे। आप इस रोज़ की जगह पे कोई भी डिज़ाइन ड्रा कर सकते हैं, कोई भी आपके पास अच्छा फ्लावर हो तो इसके जगह पे यूज कर सकते हैं, वो भी काफ़ी खूबसूरत दिखेगा। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे रोज़ ही बनाना है, यदि आपको रोज़ बनाने नहीं आता है तो आप कोई भी फ्लावर यहाँ पे बना सकते हैं जो आपको अच्छे से बनाना आता हो। और फ्लावर बनाने के बाद ऊपर की तरफ वहीं हार्ट शेप रखेंगे और एक हार्ट यहाँ पे ड्रा कर लेंगे। आप चाहे तो डबल भी ड्रा कर सकते हैं, पर हम यहाँ पे सिंगल ही ड्रा करेंगे। और उसके बाद जो फ्लावर है उसमें कली या फिर लीफ को भी ड्रा कर लेंगे ताकि वो और खूबसूरत दिखे। तो अब इस बेडशीट का पूरा ड्राइंग कंप्लीट हो चुका है, यानी कि अब इसे केवल paint करना है। तो नेक्स्ट वीडियो में इसका painting दिखाने वाले हैं, सो आप हमसे जुड़े रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching, bye bye.